Hello friends, welcome to HP Study Hub. I hope you all are doing well. Today is twenty second October. तो चलिए देखते हैं ट्वेंटी सेकंड अक्टूबर के करंट अफेयर और Static GK के टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। BepiColombo which was in news recently is a spacecraft launch to explore which planet या सेलेस्टियल बॉडी। आपका जो फ्रेंड्स बेपी कोलम्बो है वो रिसेंटली न्यूज़ में है, वो आपका एक स्पेसक्राफ्ट है, वो कौन से आपके प्लेनेट को या सेलेस्टियल बॉडी को एक्सप्लोर करने के लिए आपका एक मिशन है। आपका ऑप्शन है सैटर्न, मार्स, मरकरी या फिर वीनस। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी मरकरी। जो आपका बेपी कोलम्बो जो आपका फ्रेंड्स आपका जो एक स्पेसक्राफ्ट है ये आपका एक्सप्लोर करेगा आपका मरकरी प्लेनेट को। अगर बात करो बेपी कोलम्बो की फ्रेंड्स, तो बेपी कोलम्बो जो आपका एक ज्वाइंट मिशन है आपका यूरोपियन स्पेस एजेंसी और जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी का, यानी कि जाक्सा का। ठीक फ्रेंड्स, और ये जो आपका मिशन है ये आपका आपका भेजा जाएगा एक्सप्लोर करने को मरकरी को। इस मिशन की बात करूँ तो इस मिशन को फ्रेंड्स आपके टू आपके इसमें सैटेलाइट लॉन्च किए जाएंगे। एक का नाम रखा है आपका मरकरी प्लेनेटरी ऑर्बिटर यानी कि एमपीओ, और दूसरा होगा आपका मरकरी मैग्ने मैग्नेटोस्फेरिक ऑर्बिटर यानी कि एमएमओ। ठीक है फ्रेंड्स, और बात करूँ मरकरी की फ्रेंड्स, तो जो आपका मरकरी प्लेनेट है वो सबसे आपका स्मॉलेस्ट स्मॉलेस्ट प्लेनेट है हमारा। और बात करूँ आपका मरकरी की, तो ये मरकरी जो सन के सबसे क्लोज वाला प्लेनेट भी है। ठीक फ्रेंड्स, अगर ऑप्शन टू की तरफ देखें मार्स, तो मार्स के लिए जो इंडिया का मिशन है फ्रेंड्स वो है आपका मंगलयान। ठीक है, और ऑप्शन डी की तरफ देखें वीनस, तो वीनस के लिए फ्रेंड्स हाल ही में इसरो ने अनाउंसमेंट की है, जो इसरो जो है वीनस के लिए अपना मिशन भेजेगा शुक्रयान, शुक्रयान। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपने मुझे बताना है फ्रेंड्स, आज के लिए मेरा पहला क्वेश्चन आपसे ये रहा है, आपने मुझे बताना है वीनस के लिए जो मिशन भेज रहा है इसरो आपका शुक्रयान, ये जो मिशन है वो आपके कौन से साल तक इंडिया जो है भेजने की बात करता है, आपने मुझे उस ईयर का नाम बताना है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए, question number two, which country has the highest tuberculosis burden across the global at 26% as per the recent WHO report? कौन सी कंट्री है फ्रेंड्स वहाँ पे हाईएस्ट जो आपका बर्डन है अक्रॉस the globe में देखा जाए तो दुनिया के मुकाबले में 26% अकेले उस कंट्री में है। ठीक है, according to WHO report के अनुसार। तो आपका ऑप्शन है Nigeria, Nigeria, India, Central African Republic या फिर रिपब्लिक ऑफ द कॉन्गो। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा question B, that is India. India में जो है फ्रेंड्स वो दुनिया के मुकाबले अकेले 26% जो है ट्यूबरक्लोसिस के केस हैं। अगर बात करूँ ट्यूबरक्लोसिस की तो फ्रेंड्स जो आपका ट्यूबरक्लोसिस तो होता है ये आपका एक बैक्टीरिया, आपका सॉरी एक बैक्टीरियल डिजीज है। ठीक है फ्रेंड्स, जो कि आपका लंग्स को इफेक्ट करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका इस ट्यूबरक्लोसिस से लड़ने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कुछ इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि आपका निक्षय पोषण योजना, जिस जो आपकी जिसकी जो आपकी एम थी जो आपका प्रोवाइड कराएगी financial support to TB patient for the nutrition. ठीक फ्रेंड्स, और बात करूँ एक अगेन एक और इनिशिएटिव जो कि आपका टीबी हारेगा देश जीतेगा, ये आपका 2019 में लॉन्च किया गया था। और इसका जो आपका फ्रेंड्स मेन काम होगा ये आपका क्या करेगा, शो केस करेगा हमारे हाईएस्ट लेवल को commitment of the elimination of TB. तो एलिमिनेशन ऑफ टीबी के लिए जो चलाया गया वो चलाया गया आपका टीबी हारेगा देश जीतेगा। और बात करूँ फ्रेंड्स टीबी के एलिमिनेशन की, तो डब्ल्यू एच ओ ने टारगेट रखा है कि वो जो आपको टीबी को एलिमिनेट करेंगे बाय 2030।
ठीक है फ्रेंड्स, और बात करूँ इंडिया की, तो इंडिया ने जो आपका फ्रेंड टारगेट रखा है कि वो एलिमिनेट करेंगे ट्यूबरकुलोसिस को, वो करेंगे 2025 तक। और डब्ल्यू एच ओ ने कितना रखा फ्रेंड्स, वो रखा आपका 2013। और बात करूँ हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की, तो हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने टारगेट रखा है ट्यूबरकुलोसिस को आपको एलिमिनेट करने का, वो रखा आपका 2023। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्ड, जिसमें आपसे पूछा है Infuser and Selam that were in news recently is associated with which field. आपका ऑप्शन है डिफेंस से, एनवायरनमेंट से, एजुकेशन से या फिर कल्चर से। तो फ्रेंड्स इनफ्यूजर और आपके जो सिलम है या आपके फ्रेंड्स आपके जो आपके एसोसिएट करते हैं, ये करते हैं आपके एनवायरनमेंट से। हाल ही में फ्रेंड्स दिल्ली गवर्नमेंट ने दिल्ली दिल्ली में जो आपके एयर पोल्यूशन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए, उससे छुटकारा पाने के लिए और उससे रिगार्डिंग सोल्यूशन के लिए जो आपकी ministry of earth and science है उन्होंने फ्रेंड्स आपका दो आपके इनिशिएटिव चलाए हैं। एक आपका सिल्म, जिसकी फुल फॉर्म होती है फ्रेंड्स आपका system for integrated modelling of atmospheric composition, और सेकंड आपका फ्रेंड्स आपका इनफ्यूजर, जिसकी आपकी फुल फॉर्म होती है इन्वायरमेंटल इंफॉर्मेशन फ्यूजन सर्विस। और ये चलाया गया, गया फ्रेंड्स आपका दिल्ली गवर्नमेंट में, जिससे क्या होगा आपका एयर पोल्यूशन के hotspots and pollution up to street level को चेक किया जाएगा और उसको टैकल करने के बारे में आपके जो क्या है फ्रेंड्स वो तरीके अपनाए जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ क्वेश्चन नंबर फोर, जिसमें आपसे पूछा है स्ट्रेटेजिक आर्म रिडक्शन ट्रीटी यानी कि START which was in news recently is associated with which country. जो आपकी स्टार्ट जो आपकी एक ट्रीटी है वो आपकी कौन सी कंट्री के बीच में है। आपका क्वेश्चन है चाइना और रशिया, यूएसए और रशिया, इंडिया और रशिया या फिर इसराइल और रशिया। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा क्वेश्चन बी, यानी कि आपका यूएसए और रशिया के बीच में आपकी स्टार्ट जो आपकी ट्रीटी है। और बात करूँ स्टार्ट ट्रीटी की, तो ये फ्रेंड्स आपकी ये आपकी साइन हुई थी 2010 में, ठीक है, और ये आपकी साइन की गई थी बिटवीन बराक ओबामा जो कि प्रेसिडेंट थे उस वक्त यूएसए के, और आपके मेडवेडे मेडवेदेव के बीच में, जो कि आपके राष्ट्रपति साहब के कहाँ के, रशिया के। ठीक है फ्रेंड्स, और ये आपकी साइन हुई थी आपके आपके पैराग्वे में। ठीक है फ्रेंड्स, तो बात करूँ आपके स्टैट की, तो फ्रेंड्स जो आपकी स्ट्रेटेजिक आपकी आर्म ट्रीटी है फ्रेंड्स, ये जो आपकी दो कंट्री के बीच में साइन हुई थी, जिसमें आपके न्यूक्लियर आर्म रिडक्शन ट्रीटी जो है आपकी न्यूक्लियर आर्म रिडक्शन करने की बात करती है। ठीक है, न्यूक्लियर आर्म को जितना कम कर सके उसकी बात होती है। और आपको अगर देखा जाए तो ये आपकी, मैंने कहा आपको 2010 में आपकी साइन में आई थी और इफेक्ट में आई थी आपकी 2011 में। तो रिसेंटली हाल में क्या हुआ कि पुतिन जो है प्रेजेंट में जो आपके रशिया के प्रेसिडेंट है, वो चाहते हैं फ्रेंड कि ये जो आपकी ट्रीटी है आपकी क्या हो, आगे जो है वो आपकी इसकी डेट बढ़ाई जाए। और ये चाहते हैं अभी जो फ्रेंड्स ये ट्रीटी है ये चली गई आपकी 2021 तक, और पुतिन और आपके ट्रंप दोनों चाहते हैं कि ट्रीटी जो है इसको एक्सटेंड किया जाए बाई 2026 तक। ठीक फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा क्वेश्चन आपका बी, यूएसए एंड रशिया के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, जिसमें आपसे पूछा है a person lost his job due to economic recession, he agree to do some job on a low wages, this is known as to be as which among the following आपका अनएम्प्लॉयमेंट। फ्रेंड्स आपसे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में पूछता है अगर कोई पर्सन जो आपका इकोनॉमिक रिसेशन के कारण अपनी जो नौकरी जो आपकी आपकी खो बैठता है और वो आगे नौकरी किसी भी नौकरी को आगे जो है करने के लिए तैयार हो जाता है, चाहे उसके लिए आपको कम ही वेतन मिले, तो उस अनएम्प्लॉयमेंट को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स उस अनएम्प्लॉयमेंट को बोलते हैं आपको option C disguise disguise unemployment. Disguise unemployment friends वो होता है जब कोई पर्सन किसी इकोनॉमिक रिसेशन के कारण अपनी नौकरी से हाथ हाथ खो बैठता है एंड फाइनली क्या होता है, वो नौकरी करने के लिए उसे नौकरी तो मिलती है लेकिन वो उस पेमेंट पे नहीं मिलती जिस पेमेंट पे पहले मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, और बात करूँ ऑप्शन ए की सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, तो सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट होता है फ्रेंड्स आपका जो आपका अनएम्प्लॉयमेंट सीजनेबल हो। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या होता है फ्रेंड्स आपको कि आपको सीजन के अकॉर्डिंग टू इनवाइट किया जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, जैसे आप फॉर एग्जांपल कि आप किसी होटल में काम करते हो, ठीक है, और उस होटल का ऐसा है कि विंटर के सीजन में वहाँ पे ज़्यादा कस्टमर आते हैं और आपके समर में कम आते हैं, तो ठीक है, तो वहाँ पे विंटर के लिए आपको इन्वाइट किया जाएगा, ठीक है, एज ए सीजन विंटर पे, और समर के लिए आपको इन्वाइट नहीं किया जाएगा। ठीक है, आपको यहाँ पर नौकरी पे नहीं रखा जाएगा, तो उसे बोलते हैं आपका सीजनेबल अनएम्प्लॉयमेंट। और बात करो ऑप्शन बी की साइक्लिक आपका अनएम्प्लॉयमेंट, तो साइक्लिक जो आपका अनएम्प्लॉयमेंट है फ्रेंड्स, अनएम्प्लॉयमेंट है ये आपका डिपेंड करता है रिसेशन के ऊपर। ठीक है, अगर इकोनॉमी में रिसेशन है तो ठीक है आपका अनएम्प्लॉयमेंट की डिमांड कम होगी, अगर इकोनॉमी सही चली है तो आपकी डिमांड एकदम बढ़ेगी, तो उसको बोलते हैं आपका साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट। अगर बात करूँ ऑप्शन डी की वॉलेंट्री या वॉलेंट्रीली आपका अनएम्प्लॉयमेंट, तो वो होता है फ्रेंड्स आपका वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट, जहाँ पे आप मार्केट में जॉब्स की कमी तो नहीं होती है, ठीक है, मार्केट में आपकी जॉब्स होती हैं, उसके भंडार होते हैं, लेकिन जो आपको ना आपकी चॉइस के अनुसार जो आपकी जॉब्स नहीं मिलती है, तो उसे बोलते हैं आपका वॉलेंटरली अनएम्प्लॉयमेंट। तो फिफ्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option C disguised unemployment. Next question की बात करूँ question number six, which is the top coffee producing state in India? Kerala, Karnataka, Tamil Nadu या फिर असम? तो इस क्वेश्चन राइट आंसर का फ्रेंड्स वो होगा क्वेश्चन बी, कर्नाटका जो है वो आपकी प्रोड्यूसिंग जो आपकी सबसे ज़्यादा यहाँ पे कॉफ़ी जो भी प्रोड्यूस की जाती है। और बात करूँ टॉप थ्री स्टेट की आपकी कॉफ़ी आपकी कॉफ़ी प्रोडक्शन में, तो वो है आपकी कर्नाटका, फिर तमिलनाडु और फिर आपकी केरला। ठीक है, अगर यहाँ पे ऑप्शन ए की केरला की अगर कैपिटल देखें तो वो होती है आपकी तिरुवनंतपुरम, कर्नाटका की आपकी बेंगलुरु, तमिलनाडु की आपकी चेन्नई और आपकी असम की आपकी है दिसपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें आपसे पूछा है mosque building reach its peak during the reign of which of the following. जो आपकी मस्जिद बनाने की कला है वो अपनी पीक पे पहुंची थी किसके टाइम में? हुमायूं के टाइम में, अकबर के टाइम में, जहांगीर के टाइम में या फिर शाहजहां के टाइम में? तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option D, that is your Shahjahan. ठीक है, शाहजहां के टाइम में जो थी वो आपकी मस्जिद जो बनाने की बिल्डिंग जो आपकी कला थी वो आपकी अपने पीक पे थी। और बात करें तो शाहजहां ने जो बनाई थी आपके फ्रेंड मोती मस्जिद जो थी आगरा की वो आपकी शाहजहां ने बनाई थी। शीश महल हो गया, ठीक है, मुसामन बुर्ज हो गया आगरा का, ये भी आपका मस्जिद जो थी आपकी शाहजहां ने बनाई थी। और जामा मस्जिद जो है दिल्ली की फेमस, वो भी आपकी शाहजहां ने बनाई थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो सेवन क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा question D, that is your Shahjahan.
शाहजहां। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर एट, जिसमें आपसे पूछा है which Indian state has the longest coast line. आपका क्वेश्चन है केरला, गुजरात, तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा क्वेश्चन आपका बी, गुजरात। गुजरात की जो सबसे लंबी कोस्ट लाइन आपकी जो कोस्ट लाइन स्टेट है जिसकी बाउंड्री है कोस्ट लाइन। ठीक है फ्रेंड्स, और बात करूँ फ्रेंड्स आपकी कोस्ट लाइन स्टेट, आपकी कोस्ट लाइन शेयर करने वाली स्टेट्स की, तो कितनी जो स्टेट है इंडिया की वो आपकी कोस्ट लाइन शेयर करती है। ये मैंने आपका सदर्न पार्ट का इंडिया का मैप बनाया है। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्रेंड्स आपकी गुजरात, ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पे आती है उसके बाद आपकी महाराष्ट्र, फिर आता आपका गोवा, फिर आता आपका कर्नाटका, फिर आता आपका केरला, फिर यहाँ पे आता आपका तमिलनाडु, फिर आता फ्रेंड्स आपका यहाँ पे आंध्र प्रदेश, फिर आता आपका फ्रेंड्स आपका उड़ीसा और फिर आता आपका वेस्ट बंगाल। तो टोटल कितनी फ्रेंड्स, यहाँ से पाँच और यहाँ से आपकी साइड से आपकी, यानी कि आपकी वेस्ट साइड से आपकी पाँच स्टेट आपकी कोस्ट लाइन आपकी जो बाउंड्री बनाती है, और आपकी आपकी इस साइड से आपकी चार, तो टोटल नौ आपकी इंडियन की ऐसी स्टेट है जो आपकी कोस्टल, जो आपकी कोस्ट लाइन जो बाउंड्री आपकी, आपकी कोस्टल बाउंड्री जो आपकी बनाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा option B, that is your Gujarat. Gujarat जो है सबसे ज़्यादा लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन शेयर करता है। बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन की, जिसमें आपसे पूछा है when in is the international day of rural women observe every year. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा ऑप्शन बी, पंद्रह अक्टूबर को जो हर साल जो है फ्रेंड्स वो मनाया जाता है as a international day of rural women. और बात करूँ इस दिन की, तो ये दिन स्टार्ट किया गया था मनाना 2008 में बाय यूनाइटेड नेशन, और ये दिन इसलिए मनाया जाता है क्योंकि फ्रेंड इस दिन जो है वो आपका रिकॉग्नाइज किया जाता है the crucial role played by आपकी rural women in enhancing agriculture and rural development, improving food security and eradicating rural poverty. ठीक फ्रेंड्स, फीमेल का जो आपका योगदान है महत्वपूर्ण, चाहे आपका वो आपका इन्हांस एग्रीकल्चर के क्षेत्र को बढ़ाना हो या फिर आपका इंप्रूव करना हो हमारी फूड सिक्योरिटी को या फिर हमारी गरीबी को इरेडिकेट यानी कि कम करना हो, इसमें जो फीमेल का इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है तो उसके इसको उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए हर साल जो पंद्रह अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है as a international day of the rural women. Next question की बात करें क्वेश्चन नंबर टेन और last question, which of the following is a polymer of amino acid. इस क्वेश्चन में जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका ऑप्शन डी, प्रोटीन जो है फ्रेंड्स वो आपका पॉलीमर्स होता है किसका, अमीनो एसिड का। Proteins are the polymers of amino acid और they have arranged generally in twenty two thousand amino acid join together in a highly organized arrangement. ठीक फ्रेंड्स, तो आज के सिलेक्शन में हमने फ्रेंड्स आपके जो आपके टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो डिस्कस कर लिए हैं। अगर आप फ्रेंड्स हमारे इस वीडियो की या फिर रिमेनिंग जो आपकी जो भी वीडियो हमारे आती हैं फ्यूचर में उनके अगर नोटिफिकेशन पाना चाहते हो तो आप हमारे Telegram जो आपका ग्रुप है HP Study Hub को ज्वाइन करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस लेक्चर को शेयर भी करें। ठीक फ्रेंड्स, तो आज के लिए मैंने जो आपसे क्वेश्चन पूछा आपने मुझे उसका आंसर बताना है फ्रेंड्स। ठीक फ्रेंड्स, तो मिलते हैं आपके फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, धन्यवाद।